हेलो टू ऑल स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन। आज का ये वीडियो मैंने RPSC first grade के फर्स्ट पेपर की प्रिपरेशन के लिए बनाया है और मैंने किस प्रकार से फर्स्ट पेपर की प्रिपरेशन की थी उसके ऊपर आज मैं चर्चा करने वाला हूँ। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, जो फर्स्ट टॉपिक है हमारे पास जनरल अवेयरनेस और जनरल स्टडीज़ वाले पेपर से, वो है history of Rajasthan and Indian history with special emphasis on Indian national movement. तो देखिए स्टूडेंट, इस पोर्शन को मैंने आर्य पब्लिकेशन की जो बुक आती है ओला जी बाजिया जी की, लेखक उसके ओला जी बाजिया जी हैं, वो आप खरीद सकते हैं, उसे आप पढ़ सकते हैं। उसमें आपको इंडियन हिस्ट्री मिल जाएगी और साथ ही राजस्थान का जो इतिहास है वो मैंने राजस्थान अध्ययन से पढ़ा था। तो आप राजस्थान अध्ययन जो हमारे नाइन्थ क्लास में चलती है, सिक्स टू एट भी चलने लगी है, लेकिन आप नाइन्थ क्लास वाले और इलेवेंथ क्लास वाले राजस्थान अध्ययन इसके लिए अच्छे से पढ़ सकते हैं। आपको वहाँ पर राजस्थान का इतिहास और राजस्थान की जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है वो अच्छे से मिल जाएगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, आर्य कंपटीशन टाइम्स की जो किताब है वो काफ़ी अच्छी किताब है, आप भारतीय इतिहास वहाँ से कर सकते हैं और राजस्थान की जो हिस्ट्री है वो आप राजस्थान अध्ययन से कर सकते हैं। साथ ही मैं आप लोगों को एक गाइड भी सजेस्ट करता हूँ कि आप लोग एक गाइड भी परचेज कर लें। वो गाइड पेनोरमा के रूप में भी हो सकती है या लक्ष्य के रूप में भी हो सकती है। मैंने लक्ष्य गाइड से पढ़ाई की थी, तो आप चाहें तो लक्ष्य ले सकते हैं या पेनोरमा ले सकते हैं, दोनों ही गाइड अच्छी है। और उस गाइड से भी आपको ये वाला पोर्शन करना है। गाइड से आपको हर एक पोर्शन बहुत अच्छे से बारंबार रिवाइज करते हुए करना है। सेकंड पोर्शन हमारा मेंटल एबिलिटी का है। फर्स्ट पोर्शन से लगभग पंद्रह प्रश्न आते हैं, तो काफ़ी अच्छा पोर्शन है, आप इसे अच्छे से करेंगे। मेंटल एबिलिटी और स्टेटिस्टिक्स की मैं बात करूं तो ये वाला पोर्शन आप केवल और केवल गाइड से पूरा कर लें, बार बार वहीं से रिवाइज करें। जो मैथमेटिक्स वाला पोर्शन है, मेंसुरेशन वाला जो पोर्शन है, वो आप नाइन्थ और टेंथ की गणित की किताबों से कर सकते हैं। नाइन्थ और टेंथ की गणित की किताबों में आपको ये मैथमेटिक्स वाला पोर्शन और मेंसुरेशन वाला पोर्शन मिल जाएगा, आप उन्हें वहाँ से अच्छे से कर लें। साथ ही जो हमारी लैंग्वेज है, लैंग्वेज एबिलिटी टेस्ट है हिंदी और इंग्लिश का, इसमें आपको ग्रामर वाला पोर्शन, व्याकरण वाला पोर्शन नाइन टू ट्वेल्थ बहुत ही अच्छी तरीके से करते जाना है।
और ऐसा करना है कि आपका जो बेसिक ज्ञान है व्याकरण का वो बहुत ही अच्छा हो जाए, क्योंकि व्याकरण से काफ़ी छोटे छोटे प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। पाँच प्रश्न हिंदी से और पाँच ही प्रश्न इंग्लिश से पूछ लिए जाते हैं। तो काफ़ी अच्छा पोर्शन है ये भी। आप लोग काफ़ी धीरे धीरे से पढ़ेंगे और गाइड से भी आपको हिंदी और इंग्लिश पे कमांड जमानी है। आप व्याकरण काफ़ी अच्छे से करके जाएँगे। करंट अफेयर की मैं बात करूँ तो करंट अफेयर के लिए एक ही सदाबहार हमारे पास मैगज़ीन है क्रोनोलॉजी, उसे ही आप बार बार पढ़ें और करंट अफेयर लगभग आप छः महीनों का तो देखें ही, आप एट महीने का या वन ईयर का देख पाएँ तो काफ़ी अच्छा रहेगा। आप छः महीने का करंट अफेयर देख के जाएँगे। जनरल साइंस की मैं बात करूँ तो जनरल साइंस के लिए आप गाइड तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। गाइड में जो जनरल साइंस दे रखी है वहाँ से इसे अच्छे से करेंगे। साथ ही जो नाइन्थ टेंथ की हमारी साइंस की किताबें, चाहे वो RPSC वाली हो, पुरानी किताबें हो, या नई जो एन चल रही है वो हो, वहाँ से आप इसे काफ़ी अच्छे से कर सकते हो और यहाँ से भी आपको पाँच से सात प्रश्न मिल जाएँगे। ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान जो है आप राजस्थान अध्ययन से पढ़ सकते हैं, या एक बुक आती है हरिमोहन सक्सेना की, आप वहाँ से कर सकते हैं, या किसी भी जो आपके पास गाइड है लक्ष्य की या पेनोरमा की, वहाँ से भी आप इसे कर सकते हैं। तो मैं केवल एक ही चीज़ बोलता हूँ कि आप गाइड से ही पढ़ लें, आपको कोई दूसरी बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप गाइड से इसे बार बार अच्छे से कर लें, राजस्थान अध्ययन से इसे अच्छे से कर लें। जो एजुकेशन मैनेजमेंट वाला पोर्शन है, हमारा शैक्षिक प्रबंधन वाला पोर्शन है, उसके लिए मैं आपको राट पब्लिकेशन की बुक सजेस्ट करना चाहूँगा, जो मैंने भी पढ़ी थी। राट पब्लिकेशन का नया जो वर्जन है वो आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा, आप इसे ख़रीद लें और इसे अच्छे से पढ़ें। एस एस यादव इसके लेखक हैं। साथ ही आप सिखवाल वाली जो बुक है वो भी पढ़ सकते हैं, और जो हमारी गाइड है पेनोरमा या लक्ष्य, उसमें भी शैक्षिक प्रबंधन के टॉपिक दिए हुए होंगे, वहाँ से भी आप इसे रिवाइज़ कर लें। कुछ पॉइंट्स अगर आपको नए मिलें तो आप अपने नोट्स जो है वो बना सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप देखिए कि इस प्रकार से हमारा जो पेपर फर्स्ट है वो कंप्लीट हो जाता है। तो आप लोगों को मेन जो चीज़ करनी है फर्स्ट पेपर के लिए, एक तो आपको गाइड खरीदनी है जिसमें पूरा सिलेबस आपको मिल जाएगा, और उस गाइड को बार बार आपको रिवाइज करना है। वो गाइड पेनोरमा के रूप में या लक्ष्य के रूप में हो सकती है, आपको जो अच्छी लगे आप खरीद सकते हैं और उसे ही बार बार रिवाइज करें। इसके अलावा आपको भारतीय इतिहास के लिए एक बुक परचेज करनी चाहिए, उसमें आप आर्य कंपटीशन टाइम्स की किताब ले सकते हैं, जो बाजिया जी और ओला जी उसके लेखक हैं। आप निर्मल जी आर्य भी उसमें शामिल हैं, तो आप वहाँ से उसे कंप्लीट कर सकते हैं। और भारतीय इतिहास के लिए ये बुक हो जाएगी, और राजस्थान के इतिहास के लिए आप राजस्थान अध्ययन का काफ़ी अच्छे से मनोयोग से अध्ययन करें, आपको सारे प्रश्न वहीं से मिल जाएंगे।
इंडियन पॉलिटी आप फिर से गाइड से कर सकते हैं, जो हमारा इंडियन पॉलिटी वाला पोर्शन है आप गाइड से कर सकते हैं। जनरल साइंस के बाद जो इंडियन पॉलिटी दे रखी है आप गाइड से अच्छे से उसे कर सकते हैं। तो इस प्रकार से डियर स्टूडेंट्स आपका जो फर्स्ट पेपर है वो कंप्लीट हो जाता है। फर्स्ट पेपर में 75 क्वेश्चन आएंगे जो 150 मार्क्स के होंगे और लगभग आप लोगों को 40 प्लस या 35 प्लस क्वेश्चन इसमें राइट करने होते हैं, तभी आप लोग अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अगर फर्स्ट पेपर में अच्छा स्कोर हो जाता है तो आप लोगों का जो सिलेक्शन है वो सुनिश्चित हो जाता है। सेकंड पेपर में जो साइकोलॉजी वाला पोर्शन है जिसके 30 क्वेश्चंस आते हैं, वो पोर्शन मैंने वंदना जादौन की जो बुक आती है उससे कंप्लीट किया था। काफ़ी अच्छी किताब है, काफ़ी सरल भाषा में उसे लिखा गया है और उसमें कंसेप्ट काफ़ी अच्छे से समझाए हुए हैं। आप लोग भी अगर साइकोलॉजी को करना चाहते हैं तो वंदना जादौन की किताब काफ़ी अच्छी है, आप वहाँ से कर सकते हैं। और फिर से मैं एक ही बात कहूँगा कि आप जो भी बुक पढ़ रहे हैं उसी बुक का फर्स्ट से लेकर लास्ट तक उसी बुक को पढ़ें, उसी बुक का मनोयोग से अध्ययन करें, बार-बार किताबें चेंज ना करें। अगर आप किताबें चेंज करेंगे तो वो आपके पैरों पर कुड़ा कुल्हाड़ी मारने जैसा होगा। इसलिए आप एक ही बुक को बार-बार पढ़ें और उसे ही रिवाइज करें। यही सफलता का मूल मंत्र है। बहुत बहुत धन्यवाद।